हेलो माई लवडी लेडीज, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैंने ये रैड इसकाप अपनी वेस्ट पे क्यों बंदा हुआ है, तो थोड़ा रुगिए वो मैं आपको बताऊंगी, बट उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हमने आपने, इंफाक्ट सभी लोगों ने यो उनको पढ़ने का माहौल तो दे रहे हैं, लेकिन उनको वो माहौल नहीं दे रहे हैं, जिसमें वो अपने पीरियेट्स के बारे में बात कर सकें, तो कैसा ये बूमन इंपावर्मेंट हुआ, बलकि इससे बड़ी हिपोक्रिसी क्या हो सकती है? चलो, अब मैं आपको एक एक से फास्ट रखने से रोग दिया जाता है, हम लोग घर के बाहर तो गर्ल्स राइट, पूमन इंपावर्मेंट के बारे में ग्यान देते हैं, बट वहीं घर आते ही हमारे लिए पीरियेट्स टॉपिक बन जाता है, आप लोग सुपोर्ट करते हो अच्छी बात है, पर क्या आप लोगों को ये पता है कि घर में आपकी बेटी, बेहन, मा या फिर आपकी बाइफ पीरियेट में किन किन चीजों को फेस करती है, जैसे कि पीरियेट में होने वाले रैशिस, एचिंग और इंफैक्शन सबसे ज़्यादा पैन, ओ हाँ, आप लोगों कैसे पता होगा, य ये तो औरतों की प्रब्लम है ना, पर अगर चोट से लगने वाला ब्लड इस्टेंड नॉर्मल है, तो पीरियेट का ब्लड नॉर्मल क्यों नहीं, क्यों उसी की बज़े से हमें इंबरस्मेंट फील करवाया जाता है, तो यही सोच बताती है कि आप एक हिपोक्राइट है, गल्स की पीरियेट भी तो नॉर्मल ही है क्योंकि उन्हें ही स्पेशल ट्रीट किया जाता है, जब भी मार्केट से हम पैड लेने जाते हैं या फिस सैनिटरी बाय करते हैं, तो वो हमें ब्लैक पॉली बैग में छुपा कर दिया जाता है, इसी सोच को बदलने के लिए, बाकि पीरियेट्स में आपको कमफर्ट फील करवाने के लिए, आवर टीन के नीम और सनफ्लावर सानिटरी पैड तो हैं ही, जो आपको पीरियेट्स में होने वाले रैशे से प्रेवेंट करता है, विद इट्स एंटी वैक्टेरियल और एंटी फंगल प्रोपर्टी से, सो वाट्स आर यू वेटिंग फॉर, अभी नहीं तो कभी नहीं गाइस चीज को ध्यान रखिये,